Hello my dear friends, Anoop study zone में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं उत्तर प्रदेश लेखपाल का जो हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर ट्वेंटी है। इससे पहले हम लोगों ने 19 प्रैक्टिस सेट को देख लिया है, तो वो आपको देखना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, जा करके आप वहां से देख सकते हैं। ये क्लास आपके लेखपाल के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। आपका लेखपाल का पाठ्यक्रम भी आ चुका है, तो उसके अनुसार ये क्वेश्चंस आपके बनाए गए हैं। ठीक है, चलिए तो सामान्य जानकारी की इस क्लास में हम अपना पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा, निम्नलिखित में से किस प्रकार का जो बाजार होता है कीमतों को नियंत्रित करने में असमर्थ रहता है। ठीक है, तो जो पूर्ण स्पर्धा वाला बाजार होता है वह कीमतों को नियंत्रित नहीं कर पाता है। इसका रीजन क्या होता है, देखिए जो वस्तुओं में उत्पादन होता है और बिक्री करने वाली फर्मों की अधिक संख्या यह सुनिश्चित करती है कि कोई भी फर्म जो है उत्पाद की कीमत को प्रभावित नहीं कर सकती है। अब अगर पूरे उद्योग में आप देखेंगे तो कुल उत्पादन में एक व्यक्तिगत फर्म का योगदान बहुत कम होता है। इस प्रकार के व्यक्तिगत फर्म द्वारा उत्पादन में कमी या वृद्धि के कारण जो उद्योग में उत्पाद की कुल आपूर्ति बढ़ने पर वाला जो प्रभाव होता है वह नहीं रह पाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि यह किसने कहा था कि पूर्ति स्वयं अपनी मांग बना लेती है। ठीक है, तो यह पूर्ति अपनी स्वयं मांग बना लेती है, यह आपका कहा था जेबीसे ने। ठीक है, जेबीसे ने कहा था कि पूर्ति स्वयं अपनी मांग बना लेती है। अगर पूर्ति अपनी मांग नहीं बनाएगी तो क्या होगा, मार्केट आपका असंतुलित हो सकता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, द्विपक्षीय एकाधिकार स्थित है। ठीक है, द्विपक्षीय अधिकार जो होता है वह स्थित क्या है, जब एक वस्तु से सिर्फ दो विक्रेता होता है, या फिर जब एक वस्तु के सिर्फ दो ग्राहक होते हैं, या फिर जब एक वस्तु के सिर्फ एक ग्राहक और एक विक्रेता विक्रेता होते हैं। तो देखिए जो द्विपक्षीय एकाधिकार होता है वह जब एक वस्तु के सिर्फ एक ग्राहक और एक विक्रेता होते हैं तो उसे क्या कहा जाता है, उसे आपका द्विपक्षीय एकाधिकार के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, मांग का नियम क्या कहता है। ठीक है, तो मांग का नियम क्या कहता है कि यदि एक वस्तु की कीमत बढ़ती जाती है तो उस वस्तु की मांग कई मात्रा में कम हो जाती है। जैसे कि अगर आपके घर में ही आप अगर आप एक एग्जांपल देखना चाहें, अगर आपके घर में अगर टमाटर महंगा है तो आप अवॉइड करेंगे, आप यूज़ करेंगे, सोचेंगे कि थोड़ा कम यूज़ कर लेते हैं, इससे आपका बजट क्या होगा, मेंटेन रहेगा। तो इस हिसाब से जिस वस्तु की भी कीमत आपकी बढ़ती जाती है वह क्या होता है, उसकी मांग आपकी ऑटोमेटिक क्या होती है, कम हो जाती है। ठीक है, उसके अलावा उसके जो सब्सटीट्यूट होते हैं वो इस्तेमाल होने लगते हैं, इस वजह से भी उसकी मांग क्या होती है, कम हो जाती है। और जैसे ही उसका रेट कम होता है, कीमत कम होती है, फिर से वो अपने बैलेंस में आ जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हुआ है, मांग की लोच किसी वस्तु की मांग की निम्नलिखित में से किसके प्र, जो किसके प्रति होता है, अनुक्रियाशीलता की मात्रा डिग्री में होती है। ठीक है, तो ये आपका किसमें होती है, उसकी कीमत में परिवर्तन के कारण होती है। ठीक है, देखिए जो मांग की लोच को मांग की कीमत में लोच के रूप में जाना जाता है। यह कीमत के परिवर्तन के प्रमा जो परिणाम स्वरूप ही मांग की प्रतिक्रियाशील अवस्था होती है और इसकी माप जो होती है मांगी गई है कि मात्रा में परिणामी जो प्रतिशत होता है उसके जो परिवर्तन के साथ कीमत में प्रतिशत परिवर्तन की तुलना पर निर्भर रहती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हुआ है, यदि मोमबत्ती का उत्पादन करने वाले कारखाने को जो निर्धारित लागत बीस हज़ार रुपये है, बिक्री मूल्य तीस रुपये प्रति दर्जन मोमबत्ती है और परिवर्तनीय लागत एक दशमलव पाँच रुपये प्रति मोमबत्ती है, तो लाभ अलाभ मात्रा क्या है? ठीक है, देखिए कि ना ही लाभ होगा और ना ही हानि होगा। ठीक है, जब न ही लाभ, न हानि और न लाभ हो तो इससे ब्रेक इवन की मात्रा समृद्ध इकाइयों की वह संख्या है जिसे फर्म में आपका विपणन, मार्केटिंग या कार्यक्रम के अन्य प्रकार से निवेश की लागत को कवर करने के लिए बेचा जाता है। ठीक है, आवश्यकता है तो निम्नलिखित सूत्र आप लगा सकते हैं जो आपका बीईक्यू होता है। ठीक है, अभी हम इसका आपका फुल फॉर्म बता देंगे। जो बीईक्यू होता है, बीईक्यू बराबर आपका एफ सी पी वी सी। ठीक है, यहाँ पे देखिए बीईक्यू का क्या मतलब है, break even quantity. F C का मतलब क्या है, एफ सी का मतलब होता है कुल स्थिर लागत, और पी का मतलब होता है प्रति जो होता है प्रति इकाई औसत कीमत, और वीसी का मतलब क्या दिया हुआ है, वीसी का मतलब प्रति इकाई जो आपका परिवर्तनशील लागत है। तो प्रश्नानुसार आप अगर आप देखेंगे तो प्रति इकाई कीमत कितना है, पहले आपका प्रति इकाई कीमत निकाल लेते हैं। प्रति इकाई कीमत आपका कितना हो जाएगा, तीस बटे बारह हो जाएगा। ठीक है, अगर वहीं तीस बटे बारह यानी कि दो दशमलव पाँच रुपये, दो दशमलव पाँच रुपये। अतः आपका यहाँ से अगर निकालेंगे फॉर्मूले से तो आपका कितना हो जाएगा, बीस हज़ार, बीस हज़ार upon two point five minus one point five, तो ये आपका टोटल कितना आ जाएगा, बीस हज़ार बटे एक यानी कि टोटल आपका ट्वेंटी थाउजेंड। ठीक है, तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, जब मांग जो होता है, मांग वक्र जो पूरी तरह से प्रतिस्पर्धा फर्म का सामना कर रहा है वह क्या होता है। ठीक है, तो वह पूरी तरह से क्या होता है, लोचदार होता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हो, विशेषताओं का उनकी बाजार संरचना के साथ मिलान करें। जो विशेषताएं हैं उनकी बाजार संरचना के हिसाब से आपको मिलाना है। एमसी क्या होता है, आपका मूल्य होता है, और ए मूल्य है, और आप बी क्या है, फर्म जो अधिकतम मुनाफा अर्जित करने के लिए उत्पादन जो है निर्धारित करने की आपकी राह चलेगी। ठीक है, देखिए तो इसका आपका सही क्या हो जाएगा, सही आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। विशुद्ध प्रतियोगी जो होते हैं विशुद्ध एकाधिकार आपके प्राप्त करते हैं। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए।
अगला प्रश्न है आपका, मांग का नियम क्या कहता है? जब मांग का नियम क्या कहता है, जब कीमत गिरती है तो मांग ऑटोमेटिक क्या होती है, बढ़ जाती है। जैसे कि अगर मार्केट में अगर आप एक सब्जी की बात करें, अगर आप एक मटर देखें तो मटर क्या होता है, जब आपका महंगा होता है तो वो क्या होता है, बहुत कम बिकता है या लोग उसे बहुत कम खरीदते हैं। जैसे ही उसका सीज़न आता है वो सस्ता होता है, आप हर घर में पाएंगे कि वहाँ पे मटर आपका आ रहा है। तो आपका देखिए कीमत गिरने से आपकी मांग बढ़ती है और जैसे ही आपकी कीमत बढ़ जाती है उस चीज़ की मांग आपकी क्या होती है, घट जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, जब किसी वस्तु का केवल एक क्रेता तथा एक विक्रेता होता है तब वह क्या कहलाता है या उस स्थिति में उसके क्या कहला जाता है? तो वो आपका द्विपक्षीय एकाधिकार कहा जाता है। जब केवल एक ही क्रेता यानी एकल विक्रेता और एकल क्रेता होते हैं तो उस संबंध में आपका क्या कहा जाता है, द्विपक्षीय एकाधिकार कहा जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन स्वयं सहायता समूह से बचत तथा ऋण गतिविधियां जो संबंधित हैं वह अधिकतर महत्वपूर्ण निर्णय लेती हैं। ठीक है, तो ये जो स्वयं सहायता समूह के सदस्य होते हैं ये क्या करते हैं, ये अपना स्वयं सहायता समूह से बचत तथा ऋण गतिविधियों संबंधी अधिकतर जो महत्वपूर्ण निर्णय होते हैं वो खुद ही ले लेते हैं। ठीक है, आपका जो स्व सहायता समूह है गरीब लोगों का एक छोटा सा स्वयंसेवी संगठन है। अधिमान जो आपका ये कहता है कि जो सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि के समूह के सदस्य होते हैं आमतौर पर अपनी जो छोटी मोटी बचत होती है उसको नियमित रूप से योगदान करके आम फंड बनाते हैं। ठीक है, अगर एक गरीब परिवार है तो वो क्या करता है कि अपना फंडिंग जो होता है वो अपने हिसाब से वो मैनेज करता रहता है कि अगर सब्जी जो महंगी है वो नहीं खरीदता है तो इस प्रकार से वो अपनी जीविका चला लेता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, मजदूरों की वास्तविक आय का मापदंड क्या होता है? तो देखिए जो मजदूरों की वास्तविक आय का मापदंड होता है वह एक नियत समय में उसकी उत्पादकता में परिवर्तन कितना हो रहा है, यानी एक यूनिट टाइम में वह कितना उत्पाद कर पा रहा है, कितना तेज काम कर पा रहा है, कितने यूनिट काम कर रहा है, उसके हिसाब से आपका मजदूरों की जो वास्तविक आय होती है उसको आपको मापा जाता है। एक ही कंपनी में आप देखेंगे कि उसमें अलग-अलग एक ही पद पे आपके अलग-अलग आपको सैलरी मिलते हैं। ठीक है, तो उसका रीज़न ये होता है कि उस मजदूर की वास्तविक आय उसके जो नियत समय में उत्पादकता परिवर्तन होती है उसके कारण से दी जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किसको वास्तविक मजदूरी यानी कि वेतन का प्रमुख निर्धारक कहा जाता है? तो ये आपकी मुद्रा की क्रय शक्ति को। ठीक है, जो मुद्रा की क्रय शक्ति होती है वही आपकी वास्तविक मजदूरी यानी वेतन का आपका प्रमुख निर्धारक कहा जाता है। आपको अगर वास्तविक मजदूरी निकालना है, अगर आपको वास्तविक मजदूरी निकालना है तो आपको ऊपर रखना होगा मौद्रिक मजदूरी ठीक है, ऊपर मौद्रिक मजदूरी अपॉन आप रख सकते हैं सामान्य मूल्य स्तर क्या है, ठीक है, सामान्य मूल्य स्तर, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, कीमत स्तर में वृद्धि के प्रभाव से वास्तविक मजदूरी क्या होती है। तो जैसे ही कीमत स्तर में वृद्धि के प्रभाव से वास्तविक मजदूरी ऑटोमेटिक क्या होती है, घट जाती है, ठीक है। कीमत स्तर पर वृद्धि होने पर क्रय शक्ति घटने से वास्तविक मजदूरी हमेशा और हमेशा डाउन ही जाती है, यानी कि घटती जाती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो आपका जो अगला प्रश्न है, वास्तविक वेतन से आपका क्या अभिप्राय है, ठीक है। तो वास्तविक वेतन से आपका क्या अभिप्राय है, ये आपका नगद, जो आपका नकद नगद मजदूरी होता है अपॉन जो क्या होता है कीमत स्तर, इसे क्या आपका जाना जाता है, इससे आपका वास्तविक वेतन जाना जाता है, ठीक है। परंतु जब वस्तुओं के मूल्य में 10% से अधिक की वृद्धि होती है तब उसकी वास्तविक मजदूरी में क्या होता है, ह्रास होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया है, लगान किसके लिए किया गया उत्पा जो उपादान कारक भाग भुगतान है, ठीक है। जो लगान होता है वह किसके लिए किया गया उपादान यानी कारक भुगतान है, तो यह भूमि के लिए होता है। भूमि पे आपका क्या लगाया जाता है, लगान। आपने लगान मूवी देखी होगी तो उसमें क्या था, जब अंग्रेज भारत पे कब्जा किए थे तो मूवी उसी पर डिफाइन की गई कि अगर उन्हें क्रिकेट मैच जीतना था, अगर वो मैच जीत जाते तो उनका जो लगान होता था वो माफ़ कर दिया जाता, नहीं तो उस पर चार गुना आपका लगान लगा दिया जाता। तो वहीं क्या होता है, भूमि पर हमेशा क्या लगता है, लगान लगता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हुआ है, लगान के आधुनिक सिद्धांत के अनुसार लगान किसके संबंध में जो आपका प्रोद्भूत होता है, ठीक है। तो इसका देखिए आपका कोई भी कारक हो, जैसे आपका लगान का आधुनिक सिद्धांत मात्रा में भूमि के पुरस्कार उत्पादन के कारकों के रूप में स्वयं को सीमित नहीं रखता है। जैसे कि आपको अगर देखेंगे तो रिकार्डो के क्लासिकल लगान के सिद्धांत में निहित था कि आधुनिक विचार लगान भी उत्पादन के जो होते हैं अन्य कारक होते हैं, जैसे आपका श्रम पूंजी होता है, इसके बाद आप देखेंगे इंटरप्रेन्योरशिप होता है, ठेका वृत्ति होता है, तो इस तरह की शामिल हो गया है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया है, पूर्ण रोजगार पर आय निर्धारण के किस सिद्धांत के अनुसार समग्र मांग में गिरावट का परिणाम होता है। तो ये आपका होता है उत्पादन और संसाधनों की कीमत में गिरावट के कारण, ठीक है। आपका इन अर्थ 1930 में विश्व मंदी मनाया गया था, आपको पता है 1930 में विश्व मंदी हो चुका था, गंभीर बेरोजगारी से ग्रस्त था पूरा विश्व। ये स्टार्ट हुआ था आपका अमेरिका से। कहाँ से स्टार्ट हुआ था? ये आपका अमेरिका से स्टार्ट होकर पूरे विश्व भर में फैल गया था। ठीक है, 1936 में प्रकाशित जो जॉन मैकार्ड ने किन्स की पुस्तक जो थी उसमें उन्होंने रोजगार सिद्धांत दिए थे कि किस प्रकार से आप रोजगार कर सकते हैं, किस प्रकार के रोजगार आपके यहाँ हैं जो आप खुद से उत्पन्न कर सकते हैं। ठीक है, उन्होंने बताया था कि जैसे आपके आसपास कोई भी चीज़ आपको दिख रही है जो आपको डेली यूजेस में दिख रही है, आपको चाहे वो कोई भी प्लास्टिक की वस्तु दिख रही है, स्टील की वस्तु दिख रही है, या फिर आपका कोई कपड़ा दिख रहा है, कुछ भी, वो आप कोई भी काम अपना करके आप एक अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं। ठीक है, उससे आपको क्या होगा, उससे आपकी जो मंदी चल रही थी वो आपकी कम हो सकती थी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपका दिया हुआ है, ब्याज दर निर्धारित की जाती है। जो ब्याज दर होता है वह किस पर निर्धारित की जाती है? तो ब्याज दर हमेशा और हमेशा तरलता जो अधिमान होता है उस पर निर्धारित की जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न दिया हुआ है, आर्थिक समस्या मुख्यतः क्यों उत्पन्न होती है? तो आर्थिक समस्या का उत्पन्न होने का आपका मेन रीजन है संसाधनों की दुर्लभता, यानी कि संसाधन पर्याप्त मात्रा में न मिल पाना, इसीलिए क्या होता है वो आर्थिक समस्या हो जाती है। ठीक है, चलिए तो आज के लिए बस इतना ही। अगर क्लास आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। ये क्लास आपके लेखपाल के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। लेखपाल के जो प्रीवियस ईयर प्रश्न है इसमें यूज वो भी यूज़ किए गए हैं, जो आपके महत्वपूर्ण प्रश्न टॉपिक से बन रहे हैं उसको भी यहाँ पे रखा गया है। तो ये क्लास आप कंटिन्यू देखते रहिए, आपका कंफर्म है कि जो जीएस में है आपको ट्वेंटी टू ट्वेंटी थ्री प्लस आसानी से करके आ सकते हैं। ठीक है, चलिए तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं तब अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।